बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी अध्याय से भारतीय संख्यांकन पद्धति भाग पाँच, कक्षा सात में अंग्रेजी विषय में किंग्स थ्री क्वेश्चंस भाग दो, व कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में the best Christmas present in the world Jim's letter to Connie भाग पाँच।
प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे थे कक्षा छः के गणित, जिसमें हमने पहला अध्याय अपनी संख्याओं की जानकारी प्रारंभ कर दिया था। इसमें हमने पढ़ा था संख्याओं की आवश्यकता क्यों हुई, संख्याओं के क्या-क्या लाभ हैं, संख्याओं की तुलना और विभिन्न अंकों से चार अंकों की संख्या बनाना, ठीक है, और उनमें छोटी बड़ी संख्याओं की बात भी की थी। अब हम बात करते हैं इन संख्याओं को अगर हम लिखना चाहें या पढ़ना चाहें तो क्या बहुत इजी गोइंग रहता है या हमें थोड़ी असुविधा होती है। आइए देखते हैं। बड़ी संख्याएँ पढ़ने और लिखने में एक सहायता। अगर आप याद करें तो कक्षा पाँच में हमने दस हज़ार तक के अंकों को पढ़ा था। स्थानीय मान वापस बात करते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हज़ार। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार और दस हजार, अर्थात एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच अंकों तक संख्याएँ पढ़ी थी। लेकिन ये संख्याएँ पाँच से कुछ ज़्यादा अंकों को लेकर बैठी है। देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, एक अंक बढ़ गया। ऐसे ही यहाँ पर पे तीन और चार, सात अंक, आठ और हो सकता है नौ अंक भी हो। तो क्या आप इनको आराम से पढ़ पा रहे हैं? इनको पढ़ने के लिए आपको कोई समस्या नहीं आ रही क्या? बिल्कुल आ रही होगी। और ऐसी संख्याएं तो और बड़ी-बड़ी भी हो सकती हैं, तो उनको पढ़ने के लिए कोई एक सिस्टमेटिक तरीका तो होना चाहिए ना। बिल्कुल, उसके लिए ही आज हम चर्चा करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। तो ऐसे में हम बात करते हैं, जब भी आपके पास बहुत बड़ी संख्याएं हों और हमें उनको लिखना हो, जिसको संख्यांकन कहना भी कहते हैं, तो उसके लिए हमें कुछ दो छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखना है। वो दो छोटी बातें कौन-कौन सी हैं? पहली बात है सूचकों की सहायता से लिखेंगे और दूसरी बात अल्प विरामों के प्रयोग से करेंगे। लेकिन इससे पहले हम चर्चा कर लेते हैं कि संख्यांकन पद्धति होती क्या है। नाम से समझ में आ रहा है, संख्यांकन अर्थात संख्याओं का अंकन। संख्याओं को कैसे लिखें कि जब हम उनको पढ़ें तो हमें समझ में आ जाए। तो ऐसी पद्धतियां हमारे पास दो हैं, भारतीय पद्धति और अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। आप सोच रहे होंगे मैडम ये भारतीय पद्धति तो भारत की होगी ना, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और अंतर्राष्ट्रीय पद्धति पूरे विश्व में चलती है वो वाली पद्धति, अर्थात हम जो चलन में लेते आ रहे हैं, हमने पूर्व में इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार पढ़ा था ना, वो सब सही मायने में भारतीय पद्धति के ही रूप हैं। और अब हम उस पर और विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। तो पहले हम भारतीय पद्धति को समझेंगे और फिर हम अंतर्राष्ट्रीय पद्धति को, और बाद में इन दोनों की तुलना करेंगे। देखिए, जैसे मान लीजिए हमारे पास एक ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात अंकों की कोई संख्या दी हुई है, तो हमें इनको अब पढ़ना है। क्या हम इनको पढ़ पा रहे हैं? नहीं पढ़ पा रहे। और ये भी समझ में नहीं आ रहा कि शुरुआत अट्ठानवे से होगी या नौ से होगी, आ रही है ना समस्या। तो ऐसे में चूंकि जैसे हमने पूर्व में चर्चा की थी, हम सूचकों की सहायता, जिसको हम बक्सों का प्रयोग भी कहते हैं, वो क्या है वो आप इससे समझेंगे। आप देख रहे हैं यहाँ कुछ बक्से, कुछ स्तंभ बने हुए हैं, इनको बक्सा भी बोलते हैं। और सूचक कौन से हैं? ये जो O T H T H T H लिखा हुआ है ना कुछ, असल में ये अंग्रेजी के शब्द हैं और हम परिचित हैं हिंदी के शब्दों से, तो दोनों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो पहले हम बात करते हैं अपने हिंदी के शब्दों से, जिससे हम भलीभांति परिचित हैं। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख और करोड़। आप तो यहीं तक बात कर चुके हैं ना पूर्व कक्षा में। अब कुछ हमने इनको करोड़ तक चर्चा की। वापिस से सुनते हैं एक बार आगे के अंकों को, आगे के स्थानीय मानों को। दस हजार के बाद अगला स्थानीय मान होता है लाख का और उससे अगला होता है दस लाख का। लाख, दस लाख। जैसे कि हम पढ़ते हैं ना यहाँ पे हजार, दस हजार, अर्थात दस गुना बढ़ गया दस हजार, लाख, दस लाख। ऐसे ही करोड़। और अब आप बता सकते हैं अगला अगर हमने स्थानीय मान लिखा होता तो क्या होता? दस करोड़। बिल्कुल हमारे पास असल में जो भारतीय पद्धति होती है उसमें यही बात ध्यान रखनी है आपको, क्या कि इकाई, दहाई, सैकड़ा केवल तीन स्थानीय मान तक तो हमारे पास तीन अंकों का एक ग्रुप होता है, ठीक है, तीन स्थानीय मानों का एक ग्रुप होता है, और बाकी फिर दो दो, दो दो स्थानीय मान है, हजार, दस हजार। आप देख रहे हैं कुछ कुछ इनमें सेम चल रहा है, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़। ऐसे ही आगे अरब और दस अरब भी होता है, जिनके बारे में पूर्व बाद में चर्चा करेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं इनमें हम, ये तो हो गए बक्से, इनको अंग्रेजी में कहते हैं वंस, इसलिए ओ शब्द लिखा है। आप ध्यान दें, मैं जिन शब्दों को बोलूँगी उनका प्रारंभिक का जो अल्फ़ाबेट होता है उसको लिखा गया है। Ones, tens, hundreds, thousands, ten thousand, lakh, ten lakh and crore, ठीक है। तो उनके सूचक ले लिए गए। अब बात करते हैं, मैंने एक और बात की थी कि हम अल्प विरामों का प्रयोग करेंगे। तो अल्प विरामों के बारे में हम वैसे तो हिंदी में चर्चा करते हैं, ये होता है ना ऐसे करके ऐसे बनाते हैं, जो ऐसे बिंदी बना के उसको हल्का सा घुमा देते हैं, यही होता है ना अल्प विराम। तो ये कैसे प्रयोग में लेते हैं और इससे हमें क्या सुविधा होती है देखते हैं। इनमें आप देखें हम करते क्या है, हमेशा मैंने जैसे बताया आपको कि भारतीय पद्धति में इकाई, दहाई, सैकड़ा का बाद में यहाँ पर पे कॉमा लग जाता है, अर्थात हम इन तीनों अंकों को एक साथ पढ़ते हैं, ठीक है। लेकिन इसके बाद जितने भी अपने पास में ये जो स्थानीय मान होते हैं, इनमें दो दो के अंतराल पर पे कॉमा लगता जा जाता है। अगर देखे जाए मोटे तौर पे तो ये जो है अपने आप में इकाई समूह का प्रतिनिधित्व करता है और ये दोनों को मिला करके हज़ार और इधर वाला लाख का और लास्ट वाला करोड़ का, ठीक है। तो अब आप समझ रहे हैं कि कॉमा तीन के बाद, फिर दो के बाद, फिर दो के बाद, फिर दो के बाद, अर्थात हर दूसरे अंक के बाद में कॉमा लगने वाला है, क्योंकि हर स्थानीय मान दो स्थान को लेके चलेगा, खुद का और दसवें मान का। जैसे कि हज़ार, दस हज़ार, लाख, दस लाख, करोड़, दस करोड़ और इसी तरह से आगे चलता जाएगा, ठीक है। तो हमारे को कॉमा अगर लगाना आ जाता है तो हम संख्याओं को बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं और उनका अंकन कर सकते हैं। आइए देखते हैं। अब हमारे पास जो ये संख्या है, जैसे हमने बात की थी, इस उदाहरण में एक दो तीन कॉमा लगा देंगे यहाँ पे सात और दो के बीच में। अब आप बताएं अगला कॉमा कहाँ लगने वाला है? बिल्कुल सही, दो अंकों के बाद, अर्थात ये इकाई दहाई सैकड़ा, ये एक इकाई समूह के हो गए। फिर हजारवें समूह में सा, सात और चार हैं और लाखवें समूह में नौ और आठ अंक हैं। अब इनको हम इन स्थानों में रख भी देते हैं। तो सबसे पहले इकाई के स्थान पर पाँच, हम हमेशा पीछे से चलते हैं ना, दाएं से बाएं की तरफ। जब भी अंकों को लिखा जाता है दाएं से बाएं तरफ लिखा जाता है, लेकिन जब हम पढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा, जब हम इनको पढ़ते हैं तो हमेशा बाएं से दाएं तरफ चलते हैं। तो पाँच, एक, दो, सात, चार, आठ और नौ। कुछ समझ आया? हमने यहाँ से देखा कि नौ हमारे कहाँ तक पहुँच रहा है, दस लाख तक, अर्थात, और चूंकि कॉमा यहाँ लगा है और आप देख भी पा रहे हैं ये दोनों लाख में जा रहे हैं, ये दोनों अंक लाख वाले ग्रुप में जा रहे हैं। तो अब हम इनको कैसे पढ़ेंगे उस पर पे बारीकी से आप नज़र गड़ा करके सुनने की कोशिश करें। चूंकि कॉमा यहाँ लगा है तो हम इसको इकट्ठा पढ़ेंगे। जब भी हम इनको पढ़ेंगे पहले संख्या को पढ़ेंगे, फिर उसके स्थानीय मान का जिक्र करेंगे। जैसे यहाँ हमने पढ़ा अट्ठानवे, अब बोलेंगे कौन से ग्रुप का प्रतिनिधित्व कर रहा था, ये ग्रुप प्रतिनिधित्व कर रहा था लाख का, अट्ठानवे लाख। ऐसे ही देखिए मैंने लिखा हुआ है अट्ठानवे लाख, और फिर ये दोनों एक साथ है ना कॉमा के बीच में, तो सैंतालीस फूल के भी, अब चूंकि यहाँ कॉमा लग चुका है तो इसका मतलब हम इन दोनों अंकों को साथ पढ़ने वाले हैं। ऐसा नहीं गलती हो जाए कि आप चार बोल दें और सात को दो के पास ले जाएँ। कॉमा लग चुका है ना, तो कॉमा बता रहा है कि इन दोनों अंकों को साथ पढ़ा जाना है। सैंतालीस, इसके बाद इसका स्थानीय मान बोला जाएगा। तो सैंतालीस कौन से समूह में आ रहा था? हजार में। देख पा रहे हैं ना आप? तो यहाँ पर पे हम सैंतालीस हजार बोलेंगे। देखिए सैंतालीस हजार। फिर इसके बाद चूंकि हम बात कर चुके थे ये तीनों अंक पीछे वाले एक साथ पढ़े जाते हैं, तो हम इनसे तो भली भांति परिचित हैं। दो सौ पंद्रह, दो सौ पंद्रह, तो हमारी संख्या बन गई अट्ठानवे लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ पंद्रह। उम्मीद है आप लोगों को भारतीय पद्धति समझ में आ रही है। अब इसको प्रसारित रूप में भी ले लेते हैं। प्रसारित रूप तो और भी सरल है। करना क्या है? करना ये है कि जहाँ जहाँ हमारा जिस जिस बक्से में या जिस जिस सूचक में हमारा अंक पड़ा है उतनी बिंदियाँ लगानी है। जैसे यहाँ बात करते हैं, नौ के नीचे लिखा हुआ है दस लाख, तो नौ के साथ दस लाख लिखा हुआ है ना, तो नौ के साथ हम दस लाख लिख देंगे। दस लाख में कितनी बिंदियाँ होती हैं? कितनी होती हैं? ऐसा चलो गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। और अगर आप ध्यान से देखें तो नौ के पीछे एक दो तीन चार पाँच छः, छः अंक है। तो हम आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि नौ को एक लाख से गुणा कर दिया, या आप ऐसा भी कर सकते हैं थोड़ी सी सुविधा के लिए कि पीछे के अंकों को गिन लें, एक के साथ उतनी ज़ीरो को लिख दीजिए, जैसे कि यहाँ कर रखा है। ठीक है, अब बात करते हैं हम आठ की। आठ का स्थानीय मान कितना है? लाख। तो आठ को किससे गुणा करने वाले हैं? एक लाख से। देखिए आठ को गुणा कर दिया एक लाख से, और अगर उसी हिंट को लेके चले तो, तो आठ के पीछे एक दो तीन चार पाँच अंक हैं, तो पाँच जीरो एक दो तीन चार पाँच जीरो और एक के साथ गुणा कर दिया है। कुछ समझ में आ रहा है ना? तो अब मुझे उम्मीद है आप, मैं अगर स्पीड बढ़ाऊंगी तो आप भी स्पीड बढ़ाते हुए मेरे साथ चलेंगे। चार, दस हज़ार, चार को गुणा किया दस हज़ार से, सात हज़ार, हज़ार से गुणा कर दिया, और दो सैकड़े के स्थान पे तो सौ से गुणा कर दिया, और एक दहाई के स्थान पे है तो दस से गुणा कर दिया, और पाँच इकाई के स्थान पर है तो एक से गुणा कर दिया। उम्मीद है प्रसारित रूप भी आपको समझ में आ गया होगा। लेकिन हम अभी संतुष्ट नहीं हुए हैं, हम एक उदाहरण और करने वाले हैं। आइए देखते हैं। उदाहरण है, फिर से संख्याएं दे दी और अब हमें इन पर पे इनको बक्सों में भी लिखना है, उनका नाम भी लिखना है और उनका प्रसारित रूप भी लिखना है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम इनको बक्से में डालने के लिए। तो सबसे पहले बक्से में डाला ज़ीरो, एक, तीन, पाँच, ध्यान दीजिएगा, हमेशा दाईं तरफ़ से भरना है इनको, बाईं तरफ़ बढ़ते हुए, ठीक है ना? तो पाँच, चार, छ, सात और नौ। आप देख रहे हैं, अब तो ये करोड़ तक पहुँच चुका है। इसका मतलब जब हम उच्चारण करेंगे तो उसमें करोड़ शब्द आएगा। अब कॉमा लगा लेते हैं। तो कॉमा हमारा शुरुआत में कितने अंकों के बाद लगने वाला है? तीन अंकों के बाद। एक, दो और तीन, और फिर एक, दो दो के बाद। तो हमारा ये नौ तो अकेला रह गया, रह गया ना अकेला, जबकि पूर्व में नौ के साथ अट्ठानवे था, समूह में था तो अट्ठानवे बोला था। अब चूँकि नौ अकेला रह गया है और ये कौन से स्थानीय मान का प्रतिनिधित्व कर रहा है? करोड़ का, तो हम इसको क्या बोलेंगे? नौ करोड़, नौ करोड़, ठीक है। और चूँकि ये क्षेत्र का एक समूह बना था तो पहले क्षेत्र बोला जाएगा, फिर किस स्थानीय मान की बात कर रहा था? लाख की, तो छिहत्तर लाख। आगे चलते हैं, तिरपन, सॉरी पैंतालीस, कॉमा इन दोनों के बीच में है, तो पैंतालीस आप देख रहे हैं हजार का प्रतिनिधित्व कर रहा है, देख रहे हैं ना आप, ये देखिए ऊपर हजार लिखा हुआ है, तो पैंतालीस हजार और लास्ट में बच गए ये तीन अंक जो कि हैं तीन सौ दस, इन्हें एक साथ पढ़ा जाएगा। यहाँ पर इकाई मत बोल दीजिएगा, यहाँ तो इनको एक साथ पढ़ा जाता है क्योंकि ये इकलौते ही इन बाकियों से अलग हैं, तो अलग चलेंगे तीन सौ दस। तो हमारी संख्या ये अपने आप इनका हमने संख्या नाम लिख दिया। अब बात करते हैं प्रसारित रूप की, जो कि हमें करना है। तो आइए, यहाँ पर चूंकि नौ है और नौ के पीछे क्या लिखा हुआ है? करोड़, तो नौ के पीछे हम नौ को लिखेंगे और उसको गुणा कर देंगे किससे? एक करोड़ से। एक करोड़ में ज़ीरो कितनी होती है? देखें, चलिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, पीछे सात अंक हैं तो सात ज़ीरो हो गई, बिल्कुल। एक के साथ में एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये ज़ीरो कुछ छोटी ज़्यादा ही हो गई। अब अगली संख्या लेते हैं। अगली संख्या, अच्छा प्लस का निशान लगाते रहना है, है ना। तो अगली संख्या हमारी है सात। सात कौन से स्थान पे है? दस लाख पर, तो वापस से सात को लिखेंगे और इंटू करेंगे एक। अब एक एक ज़ीरो कम होती चली जाएगी ना, तो अब हम ज़ीरो लगाएंगे एक दो तीन चार पाँच और छः, एक ज़ीरो कम हो जाएगी। फिर पीछे चलते हैं प्लस छः। छः कौन से स्थान पर है? छः हमारे लाख स्थान पर है, तो गुणा किससे करेंगे? एक लाख से, अर्थात जीरो कितनी हो जाएगी? एक दो तीन चार और पाँच। लाख में कितनी ज़ीरो होती हैं? पाँच। और फिर हम लेंगे चार को, तो चार इंटू, अब हम किससे गुणा करेंगे? दस हज़ार से, और दस हज़ार में ज़ीरो कितनी होती हैं? एक दो तीन और चार, प्लस अगला अंक पाँच। पाँच को गुणा किया एक, दो, तीन और तीन से, हज़ार है ना, हज़ार में तो केवल तीन होती हैं, प्लस और ऐसे ही तीन को गुणा करेंगे हम सौ से और दो को गुणा करेंगे दस से और ज़ीरो को, ज़ीरो को किससे गुणा करेंगे? वैसे तो ज़ीरो को गुणा करने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन लिख भी दें तो चलता है। तो हम लिख देते हैं ज़ीरो इंटू एक। आप चाहें तो ज़ीरो को लिखें और आप चाहें तो नहीं लिखें, दोनों स्थितियाँ स्वीकार्य है। तो उम्मीद है आप लोगों को भारतीय पद्धति में संख्यांकन करना समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले टॉपिक में, अगले वीडियो में। धन्यवाद।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा सात में अंग्रेजी विषय में किंग्स थ्री क्वेश्चंस भाग दो।
हम पढ़ रहे हैं चैप्टर वन जिसका नाम है थ्री क्वेश्चंस, तीन सवाल। और हमने क्या जाना है इस चैप्टर के पहले भाग में कि भाई राजा के मन में बहुत सारे सवाल हैं। बहुत सारे हैं क्या? नहीं बच्चों, तीन सवाल हैं जो राजा के मन में हैं। और उसने क्या किया है? उसने भेजा है अपने दूतों को पूरे राज्य में कि भाई कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति जो उन सवालों के उत्तर देगा उसे मैं पुरस्कार दूंगा। पर ऐसा नहीं हुआ, कोई भी व्यक्ति राजा के उन सवालों का उत्तर नहीं दे पाया। तो राजा ने क्या किया, आखिरकार खुद चला गया एक सन्यासी के पास में उन सवालों के उत्तर मांगने के लिए। अब भाई वो सन्यासी तो गड्ढे खोद रहा था, तो राजा ने उसकी मदद करना शुरू कर दिया। और जब आखिरकार राजा परेशान हो गया ना, क्योंकि वो सन्यासी उत्तर नहीं दे रहा था सवालों के, तो इतने में क्या हुआ, एक आदमी दौड़ता हुआ सन्यासी के उस झोपड़े की तरफ आया। अब कौन था वो सन्यासी का के पास आने वाला आदमी और क्या उस सन्यासी ने उत्तर दिए राजा के सवालों के, जानते हैं बच्चों इस चैप्टर के इस दूसरे भाग में। करते हैं दूसरे भाग की शुरुआत। The king turned round and saw a bearded man running towards him. तो बच्चों जो राजा था, जब सन्यासी ने कहा कि एक आदमी आ रहा है दौड़ता हुआ, तब राजा ने क्या किया, राजा टर्न राउंड यानी कि मुड़ा और उसने देखा एक बियर्ड मैन को, एक दाढ़ी वाले आदमी को, जो कि रनिंग यानी कि दौड़ता हुआ उनकी तरफ आ रहा था। His hands were pressed again against his stomach. और वो जो आदमी था जो दौड़ता हुआ आ रहा था ना, उसका जो हाथ थे वो क्या पे थे, उसके पेट पर उसने दबाए हुए थे। स्टमक मतलब पेट। From which blood was flowing. अब उसके पेट से क्या हो रहा था बच्चों, खून निकल रहा था और उस खून को रोकने के लिए उस आदमी ने क्या कर रखा था, अपने हाथ से उस जगह को दबा रखा था। When he reached the king, जब वो आदमी राजा के पास पहुंचा, ही फेंटेड, वो बेहोश हो गया। And fell to the ground, और गिर गया। फेल मतलब गिर गया जमीन पर।
The king and the hermit removed the man's clothing. अब वो जो राजा था और संन्यासी था, उन दोनों ने क्या किया? हटा दिए उस आदमी के कपड़े एंड फाउंड और उनको मिला a large wound on his stomach, एक बहुत बड़ा घाव उस आदमी के पेट पर। The king washed and covered it. अब राजा ने क्या किया? उस घाव को धोया और ढका। किस चीज से ढका बच्चों? अभी जानेंगे। पहले क्या करेंगे हम? मीनिंग्स को साथ-साथ रिवाइज करेंगे। देखिए, पहला क्या है? बियर्ड मैन, यानी कि दाढ़ी वाला आदमी। टोवर्ड्स मतलब की ओर या फिर तरफ। स्टमक यानी कि पेट। ब्लड यानी कि खून। फेंटेड मतलब बेहोश हो गया। फेल मतलब गिरा। रिमूव्ड मतलब हटाया गया या फिर हटाया। वूंड क्या होता है बच्चों? घाव। तो भाई राजा ने क्या किया? उस घाव को अच्छे से धोया और ढका विद his handkerchief. Handkerchief क्या होता है? रुमाल। तो अपने रुमाल से उस घाव को ढकने की कोशिश की। But the blood would not stop flowing. पर बच्चों वो जो खून था ना, वो बहना नहीं रुक रहा था। The king redressed the wound. अब उस राजा ने फिर से उस घाव के ऊपर पट्टी करना शुरू किया। रीड्रेस्ड मतलब दोबारा पट्टी करना शुरू किया। अंटिल जब तक, एट लास्ट आखिरकार, द ब्लीडिंग स्टॉप्ड. वो जो खून निकल रहा था ना बच्चों, खून बह रहा था, वो नहीं रुक गया। तब तक राजा बार बार पट्टी करता रहा। द मैन फेल्ट बेटर. अब उस आदमी को बेहतर लग रहा था। And asked for something to drink. और उसने कुछ पीने के लिए मांगा। The king brought fresh water. जो राजा था ना, वो उसने क्या किया, वो राजा ताज़ा पानी लेके आया उस घायल व्यक्ति के लिए। And gave it to him. और वो जो ताज़ा पानी था वो उसने उस घायल व्यक्ति को दिया। By this time the sun had set. और इस समय तक जो सूरज था वो क्या हो चुका था? सेट हो चुका था, यानी कि ढल चुका था। And the air was cool. और जो हवा थी ना बच्चों, वो भी काफ़ी ठंडी थी। The king with the hermit's help carried the wounded man into the hut. अब वो जो राजा था उसने क्या किया, हर्मिट की, संन्यासी की हेल्प से, मदद से, carried the wounded man, wounded मतलब घायल, वो राजा उस संन्यासी की मदद से उस घायल व्यक्ति को लेकर गया हट में, झोपड़ी में and laid him on the bed और लेड कर दिया मतलब लेटा दिया उस घायल आदमी को बेड पर, बिस्तर पर। The man closed his eyes and lay quiet और वो जो आदमी था, जो घायल था बच्चों, उसने क्या की? बंद कर ली अपनी आँखें और वो लेट गया क्वाइट यानी कि चुपचाप लेट गया। तो यहाँ पे हमने क्या क्या मीनिंग्स पढ़े हैं बच्चों, देखिए। पहला है हैंकरचीफ। हैंकरचीफ मतलब रुमाल। स्टॉप यानी कि रुकना। ब्लीडिंग मतलब खून बह रहा है। फ्रेश यानी कि ताज़ा। हट मतलब कुटिया या फिर झोपड़ी। ले मतलब लिटाया। क्वाइटली मतलब चुपचाप। अच्छा बच्चों, ले का मतलब है लिटाया और एक और मतलब है ले का, वो क्या है? लेटना। अब ये देख रहे हैं हम, ये तस्वीर में क्या दिख रहा है? जो राजा है वो इस घायल आदमी के क्या कर रहा है? भाई घाव पर पट्टी कर रहा है। अब देखते हैं आगे क्या हुआ। The king tired by his walk and the work he had done. अब जो राजा था बच्चों, वो बहुत ज़्यादा क्या हो गया था? टायर्ड हो गया था, थक गया था चलने के कारण एंड द वर्क और उस काम के कारण ही हैड डन जो कि उसने किए थे, यानी कि जो खुदाई का काम उसने किया था ना संन्यासी के घर में, उसके कारण और वो जो घोड़े से उतर के संन्यासी के झोपड़ी में गया था पैदल चल के, उसके कारण। Lay down on the floor राजा बहुत थक गया और वो लेट गया ज़मीन पर and slept through the night और वो पूरी रात सोया। When he awoke जब वो क्या हुआ? When he awoke नहीं होता बच्चों, क्या होगा? अवेक जब राजा उठा it was several minutes before he could remember where he was तो क्या हुए? भाई जब राजा उठा तो उसको कुछ मिनट लग गए, है ना? और वो मिनट क्यों लग गए? वो याद करने में कि वो कहाँ पर है और ये अजनबी बियर्ड मैन स्ट्रेंज मतलब क्या होता है बच्चों? अजनबी। और बियर्ड का मतलब तो हम समझ चुके हैं ना, बियर्डेड मैन का मतलब क्या है? दाढ़ी वाला व्यक्ति। तो जब राजा उठा तो उसको कुछ मिनट लगे याद करने में कि वो कहाँ है और ये अजनबी सा दाढ़ी वाला आदमी कौन है। तो यहाँ पे क्या क्या मीनिंग्स है बच्चों, देखिए। पहला है अवेक यानी कि जाग गया। रिमेम्बर मतलब याद आना या फिर याद रखना। स्ट्रेंज मतलब अजीब।
Forgive me said the bearded man in a weak voice. अब बच्चों, ये जो दाढ़ी वाला आदमी था ना, उसने एक कमज़ोर सी आवाज़ में कहा, वीक वॉइस मतलब कमज़ोर आवाज़ में कहा, फॉरगिव मी, मुझे माफ़ कर दो। When he saw that the king was awake. अब ये इस दाढ़ी वाले आदमी ने कब कहा? जब उसने देखा कि राजा उठ गया है। I do not know you and have nothing to forgive you for, said the king. तो राजा ने क्या कहा कि भाई मैं तो तुम्हें नहीं जानता और इसी कारण से मैं तुम्हें किसी भी बात के लिए माफ़ कैसे करूं? You do not know me but I know you. ये बच्चों क्या है? आई। तो बच्चों उस दाढ़ी वाले आदमी ने कहा कि आप मुझे नहीं जानते पर मैं आपको जानता हूँ। I am that enemy of yours. मैं आपका वो शत्रु हूँ who swore revenge on you. जिसने क्या लिया? स्वोर लिया, यानी कि प्रण लिया रिवेंज का, बदले का आपसे, यानी कि मैं आपका वो शत्रु हूँ जिसने प्रण लिया था कि मैं आपसे बदला लूंगा। Because, भाई क्यों मैं आपका शत्रु हूँ? देखिए, क्योंकि you put my brother to death. आपने क्या किया था? मेरे भाई की क्या करवा दी थी बच्चों? मेरे भाई की मृत्यु का आप कारण बने थे। एंड सीज्ड my property, और आपने छीन ली थी, सीज कर ली थी मतलब छीन ली थी मेरे से मेरी प्रॉपर्टी, मेरी संपत्ति, मेरी जायदाद। तो भाई चूंकि आपने मेरे भाई को मार दिया, मेरी जो संपत्ति थी, जायदाद थी, उसको छीन लिया, इस कारण से मैं आपका शत्रु हो गया और मैंने प्रण लिया कि मैं आपसे बदला लूंगा। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। पहला है फॉरगिव, यानी कि माफ करना। फिर है एनिमी मतलब दुश्मन, रिवेंज यानी कि बदला, डेथ मतलब मृत्यु, सीज्ड मतलब जब्त या फिर छीन लेना, प्रॉपर्टी मतलब जायदाद या फिर संपत्ति। I knew you had gone alone to see that hermit. अब वो दाढ़ी वाला जो आदमी है ना, वो आगे बता रहा है, क्या बोल रहा है कि मैं जानता था कि आप अलोन अकेले जा रहे हैं उस हर्मिट से, उस सन्यासी से मिलने के लिए। And I made up my mind to kill you, और मैंने अपना मन बना लिया कि मैं आपको मार दूंगा ऑन your way home, जब आप घर वापस जाएंगे तो। बट the day passed, पर पूरा दिन गुजर गया, and you did not return, और आप नहीं रिटर्न किए, मतलब आप नहीं लौटे।
So I left my hiding place. इसी कारण से मैंने क्या किया, मैंने छोड़ दी अपनी वो हाइडिंग प्लेस यानी कि छिपने वाली जगह को। And I came upon your bodyguard, और मेरा क्या हुआ बच्चों, केम अपॉन मतलब मेरा सामना हुआ आपके उस बॉडीगार्ड से, अंगरक्षक से। हु रिकॉग्नाइज्ड मी, और उस अंगरक्षक ने क्या किया, मुझे रिकॉग्नाइज कर लिया, मुझे पहचान लिया। एंड वुंडेड मी, और उसी अंगरक्षक ने मुझे वुंडेड कर दिया, मतलब घायल कर दिया। आई एस्केप्ड फ्रॉम हिम, मैं उस बॉडीगार्ड से, उस अंगरक्षक से बच निकला। But I should have died, पर मैं मर जाता if you had not dressed my wounds, अगर आपने मेरे घावों पर पट्टी नहीं की होती तो। I wished to kill you, मेरी क्या इच्छा थी कि मैं आपको मार दूं। And you have saved my life, और आपने मेरे जीवन को बचा लिया। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। पहला है रिकॉग्नाइज्ड यानी कि पहचान लिया। फिर है एस्केप्ड यानी कि बचना या फिर निकलना। तो बच्चों वो जो घायल आदमी था जिसकी राजा ने जान बचाई, वो असल में राजा की क्या करने आया था, राजा की जान लेने ही आया था। पर अब क्या हुआ है, क्या इस आदमी का मन बदला? चलो जानते हैं। नाउ इफ़ आई लिव, अब ये जो दाढ़ी वाला आदमी है वो बता रहा है कि अब अगर मैं जीवित रहता हूँ, I will serve you as your most faithful servant. मैं क्या करूँगा, मैं आपको सर्व करूँगा, मैं आपकी सेवा करूँगा आपके सबसे ज़्यादा फेथफुल सर्वेंट की तरह। फेथफुल मतलब वफादार। तो ये आदमी बोल रहा है मैं आपके सबसे ज़्यादा वफादार नौकर की तरह आपकी सेवा करूँगा। And will order my sons to do the same, और मैं अपने बेटों को भी यही हुक्म दूंगा कि वो आपकी बिल्कुल वफादारी से सेवा करें। फॉरगिव मी, मुझे माफ़ कर दीजिए। <clears throat> The king was very happy to have made peace with his enemy so easily. अब ये जो राजा था ना बच्चों, ये राजा बहुत खुश हुआ कि क्या हो गई है, ही हैड मेड पीस यानी कि शांति स्थापित हो गई है उसके और उसके शत्रु के बीच में इतनी इजीली, इतनी आसानी से। And to have won him over as a friend, और राजा इस बात से भी बहुत खुश हुआ कि उसने उस शत्रु को क्या कर लिया है, जीत लिया है एक मित्र की तरह।
He not only forgave him, अब उस राजा ने ना केवल उस आदमी को माफ़ किया, but said he would send his servants and his own doctor to look after him. और राजा ने ये भी कहा कि भाई वो अपने नौकर और अपना खुद का जो डॉक्टर था, चिकित्सक था, उसे भेजेंगे टू लुक आफ्टर हिम, ध्यान रखने के लिए उस आदमी का। And he promised to give back the man his property. और बच्चों, राजा ने ना केवल ये कहा कि भाई उस घायल व्यक्ति की मदद के लिए वो अपने नौकर और चिकित्सक को भेजेंगे, बल्कि ये भी कहा, ये भी उन्होंने क्या किया, प्रॉमिस किया, वादा किया कि वो गिव बैक कर देंगे, लौटा देंगे उस आदमी की प्रॉपर्टी को, जायदाद को, संपत्ति को। तो यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। सबसे पहला है फेथफुल यानी कि वफादार, सर्वेंट मतलब सेवक या फिर नौकर, पीस मतलब शांति, वॉन मतलब जीत लिया, लुक आफ्टर यानी ध्यान रखना, प्रॉमिस्ड यानी कि वादा किया। Leaving the wounded man, the king went out of the hut. अब उस घायल आदमी को वहीं पर छोड़ते हुए जो राजा थे वो उस झोपड़ी के बाहर गए। And looked round for the hermit. And looked round मतलब ढूँढने लगे उस संन्यासी को। Before going away he wished once more to get answers to his questions. अब अभी भी भाई इतनी सारी घटनाएँ हो गई पर राजा को सवाल के उत्तर नहीं मिले ना, तो हट से बाहर आकर, झोपड़ी से बाहर आकर राजा फिर उस संन्यासी को ढूँढने लगे इस आशा में कि जाने से पहले क्या मिल जाए, उसे उसके सवालों के उत्तर मिल जाए। The hermit was on his knees. अब वो जो हर्मिट थे, वो जो संन्यासी थे, वो अपने घुटनों पर, नीज पर मतलब घुटनों पर बैठे हुए थे। Sowing seeds in the beds. Sowing seeds यानी कि बीज बोते हुए उन क्यारियों में that had been dug the day before, जिन्हें खोदा गया था एक दिन पहले। The king went up to the hermit and said, अब ये जो राजा था वो उस संन्यासी के पास गया और कहा, for the last time I beg you to answer my questions. आखिरी बार मैं आपसे विनती कर रहा हूँ कि आप मुझे मेरे सवालों के उत्तर दीजिए। वाइस मैन, ए बुद्धिमान व्यक्ति। तो बच्चों यहाँ पे ये जो मीनिंग्स हैं ये तो यहाँ पर है ही नहीं, है कि नहीं? तो इन मीनिंग्स को हम याद अभी नहीं करेंगे। हम किन किन मीनिंग्स को याद करेंगे देखिए। विश्ड, विश्ड का मतलब होता है आशा करना। फिर है सोइंग, सोइंग मतलब बोना, और सीड्स यानी कि बीज। और बेग का मतलब क्या होता है? बेग का मतलब होता है निवेदन करना, विनती करना।
You have already been answered. अब भाई राजा ने कहा कि आप मुझे, भाई मैं आखिरी बार आपसे विनती कर रहा हूँ, मुझे उत्तर दे दीजिए। तो संन्यासी ने कहा कि तुम्हें तो पहले से ही उत्तर दे दिए गए हैं। सेड the hermit, संन्यासी ने कहा, स्टिल बेंडिंग डाउन, अभी भी वो संन्यासी नीचे झुके हुए थे, टू the ground, ज़मीन पर, and looking up at the king, और उस राजा को देखते हुए, as he stood before him, जब राजा उनके सामने खड़े थे, यानी कि भाई ये जो संन्यासी थे वो घुटनों के बल बैठे हुए थे और राजा उनके सामने थे। तो भाई बस सर उठाकर उन्होंने क्या कहा संन्यासी ने कि भाई तुम्हें तो तुम्हारे सवालों के पहले से उत्तर मिल गए। How have I been answered, what do you mean? तो राजा ने पूछा मुझे किस प्रकार से उत्तर मिल गए, आपका क्या मतलब है? बच्चों जानेंगे कि क्या मतलब है, पर पहले क्या करेंगे, हम पहले मीनिंग्स रिवाइज करेंगे ना। देखिए यहाँ पर जो पहला मीनिंग है वो है ऑलरेडी। ऑलरेडी मतलब पहले से या फिर अब तक। फिर है बेंडिंग डाउन मतलब नीचे झुकना। Do you not see, replied the hermit. उस संन्यासी ने उत्तर दिया कि तुम क्या नहीं देख पा रहे? If you had not pitied my weakness yesterday, अगर तुम्हें नहीं आई होती दया मेरी कमजोरी पर कल, यस्टरडे मतलब पिछला कल बच्चों, बीता हुआ कल, तो जो संन्यासी है बोल रहे हैं कि अगर तुम्हें नहीं दया आती मेरी कमज़ोरी पर, मेरी कमज़ोरी पर कब, यस्टरडे यानी बीते हुए कल को, and had not dug these beds for me, और नहीं खोदते तुम ये क्यारियाँ मेरे लिए, you would have gone away, तो तुम चले जाते वापस। Then that man would have attacked you, और अगर तुम चले जाते तो वो जो आदमी था वो तुम पर अटैक कर देता, आक्रमण कर देता। And you would have wished you had stayed with me, और फिर क्या होता, तब तुम आशा करते कि काश तुम मेरे साथ ही रुक गए होते। So the most important time was when you were digging the beds. तो फिर उस हर्मिट ने समझाया कि इसी कारण से जो सबसे इम्पोर्टेंट समय है वो कौन सा है तुम्हारे लिए, जब तुम खोद रहे थे मेरे लिए क्यारियाँ। And I was the most important man, और मैं तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी व्यक्ति था। And to do me good was your most important business, और तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी बिजनेस, बिजनेस मतलब वैसे बच्चों होता है व्यवसाय, पर यहाँ पर बिजनेस का मतलब है कार्य। तो उस संन्यासी ने समझाया कि तुम्हारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी व्यक्ति मैं था। और क्या था बच्चों, ये जो कार्य था मेरे लिए करना वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी कार्य था। तो यहाँ पे हमने क्या-क्या शब्द पढ़े हैं देखिए। सबसे पहला है रिप्लाइड यानी कि उत्तर दिया। पिटीड यानी कि दया आ गई। वीकनेस यानी कि कमज़ोरी। यस्टरडे मतलब बीता हुआ कल। डग मतलब खोदना। अटैक्ड यानी कि आक्रमण किया। स्टेड यानी कि रुका हुआ। बिजनेस यानी व्यवसाय या फिर कार्य।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में the best Christmas present in the world, Jim's letter to Connie भाग पाँच।
अब हम जानेंगे बच्चों कि वो एक खेलने वाले हैं फुटबॉल मैच, तो उस फुटबॉल मैच का विनर कौन रहेगा ये जानने के लिए हम वीडियो को आगे देखेंगे। तो आगे हम पढ़ते हैं कि फुटबॉल मैच का विनर कौन रहा। Then someone I don't know who brought out a football. फिर वो बता रहे हैं मिस्टर जिम मैकफरसन कि कौनी मुझे नहीं पता, उनमें से कोई एक फुटबॉल लेकर आ गया। Great coats were dumped in piles to make goal post. जो उन्होंने बड़े-बड़े कोट पहन रखे थे, उन्होंने वो कोट उतार के उनके गोल पोस्ट बनाने के लिए क्या कर लिया, एक ढेर कर लिया। And the next thing we knew it was Tommy against Fritz out in the middle of no man's land. और अगली बात जो हमने जानी वो ये थी कि वहाँ मैदान के बीच में जर्मन सोल्जर्स और जो टॉमीज थे यानी ब्रिटिश सोल्जर आमने सामने खड़े थे। Hans Wolf and I looked on and cheered. मैंने और हैंस वुल्फ ने आपस में देखा और हमने उनके लिए खुशी जाहिर की। Clapping our hands and stamping our feet to keep out the cold as much as anything. हमने जोर-जोर से तालियां बजाई और अपने पैरों को थपथपाने लगे। क्यों? सर्दी को दूर भगाने के लिए। एक बार ये पिक्चर देख लेते हैं बच्चों। इसमें देखिए क्या कर रहे हैं, ये रही आपकी फुटबॉल, तो ये आपस में फुटबॉल मैच खेल रहे हैं। ये जो है ग्रे यूनिफॉर्म वाले ये हैं आपके जर्मन सोल्जर्स, और ये जो आपके खाकी यूनिफॉर्म वाले ये हैं आपके ब्रिटिश सोल्जर्स यानी टॉमीज। तो ये क्या कर रहे हैं यहाँ पर फुटबॉल मैच खेल रहे हैं। आगे देखिए, There was a moment when I noticed our breaths mingling in the air between us. एक क्षण ऐसा भी आया कोनी जब मैंने ये नोटिस किया कि हैंस वुल्फ और मेरी जो सांसें थी वो हवा में घुल मिल रही थी। He saw it too and smiled. और ये बात हैंस वुल्फ ने भी नोटिस की और वो मुस्कुराए। उन्होंने क्या कहा, Jim McPherson, he said after a while. थोड़ी देर बाद उन्होंने मेरा नाम लेकर बुलाया। I think this is how we should resolve this war. मैं सोचता हूँ कि यही एक तरीका हो सकता है कि हम इस युद्ध का हल निकाल सकते हैं।
A football match. कौन सा तरीका हो सकता है? एक football match. No one dies in a football match, क्योंकि फुटबॉल मैच में कोई भी नहीं मरता। नो चिल्ड्रन are orphan, और फुटबॉल मैच में कोई भी बच्चा अनाथ भी नहीं होगा। नो वाइफ्स बिकम विडोज, और कोई भी पत्नी विधवा नहीं होगी। I had prefer cricket, I told him. Jim बता रहे हैं कि मैंने उनसे कहा कि मैं तो क्रिकेट को प्रीफर करूंगा, यानी क्रिकेट को प्राथमिकता दूंगा। Then we Tommies could be sure of winning probably. तो हो सकता है अगर हम क्रिकेट को चुनते हैं तो हम जीतने की संभावना रखते हैं। We laughed at that and together we watched the game. और हम एक साथ दोनों हंस पड़े और हमने मैच देखा। सैड टू से, मुझे बताते हुए बहुत दुख हो रहा है Connie. Fritz won two goals to one, और जो जर्मन सोल्जर है वो जीत गए किससे? दो गोल से। But as Hans Wolf generously said, our goal was wider than theirs, so it was not quite fair. लेकिन हैंस वुल्फ ने उदारतापूर्वक कहा, क्या कहा उन्होंने? कहा कि हमारा जो गोल था वो जर्मन सोल्जर के गोल से थोड़ा ज़्यादा चौड़ा था, इसलिए ये जीत सही नहीं थी। The time came, अब समय आ गया था। And all too soon when the game was finished, और गेम भी फिनिश हो गया था, यानी पूरा ख़त्म हो गया था। The snaps and the rum and the sauces had long since run out, और हमें पता था कि खाने पीने की जितनी भी चीज़ें थी वो भी सारी ख़त्म हो गई थी। रन आउट यानी ख़त्म हो जाना। And we knew it was all over, और हम सब जानते थे ये बात कि सब कुछ अब ख़त्म हो गया है। I wished Hans well and told him, मैंने हैंस वुल्फ को शुभकामनाएं दी और मैंने उससे कहा, I hope he would see his family again soon. मैंने उनको विश किया, मैंने उनको शुभकामनाएं दी कि ऐसा हो कि आप अपने परिवार से दोबारा मिल सकें। That the fighting would end and we could all go home, कि ये जल्दी से ये जो लड़ाई है वो ख़त्म हो जाए और हम सब अपने घर वापस लौट सकें।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी अध्याय से भारतीय संख्यांकन पद्धति भाग पाँच, कक्षा सात में अंग्रेजी विषय में किंग्स थ्री क्वेश्चंस भाग दो, कक्षा आठ में अंग्रेजी विषय में the best Christmas present in the world Jim's letter to Connie भाग पाँच। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा छः में गणित विषय में अपनी संख्याओं की जानकारी प्रश्नावली एक दशमलव एक, प्रश्न संख्या एक व दो। कक्षा सात में विज्ञान विषय में प्राणियों में पोषण, मानव में पाचन तंत्र भाग एक व कक्षा आठ में गणित विषय में परिमेय संख्याएं अध्याय से प्रश्नावली एक दशमलव एक के प्रश्न छः से ग्यारह।
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation, एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.